हेलो फ्रेंट्स डू सब्सक्राइब एंड क्लिक ऑन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेलकम फ्रेंट्स अलफद दिन पर आज की क्लास में हम बात करेंगे एक्रोबेट रिडर यानि की जो पीडिफ हम खोलते हैं उसमें पासवर्ड अगर हम देखते हैं और password हमें पता है लेकिन फिर भी उसके अंदर बार बार हमें password डालना पड़ता है और उसकी security को हम हटाना चाहते हैं या किसी PDF में password हम apply करना चाहते हैं और कुछ contents जैसे कि copy करना या printed को allow करना या printed को don't allow करना कि आप नहीं चाहते कि आपकी document को कोई print निकाल सके या उसके data को कोई copy कर सके तो इस तरह की PDF पर restriction आप कैसे लगाएंगे वो ही आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो यहाँ पर normally जो आप download करते हैं accrobate reader वो full version में नहीं होता है जिसके कारण हम उसके security में ना तो apply कर सकते हैं ना उसके security को remove कर सकते हैं example के लिए एक file में ने यहाँ पर desktop पे डाली हूई है currency नम की मैं इसको जैसे ही double click करके open करता हूँ तो यहाँ पर password पूछा जाता है password मैं यहाँ डाल देता हूँ 111 जो कि मुझे पता है लेकिन ok करने के बाद अगर मैं किसी data को यहाँ से copy करता हूँ तो copy option enable नहीं है साथ ही साथ अगर मैं इसका printing भी allow करने की कोशिस करूँ तो यहाँ पर भी वो permission नहीं दे रहा है click होने के लिए option ही enable नहीं है इसका मतलब कि यहाँ पर यह जो PDFS की पहले से ही security set है और वो security में नहीं apply कर रखिये कि कोई भी document का print ना निकाल सके या उसके data को copy ना कर सके तो वही चीज में आपको भी बता रहा हूँ क्योंकि normally यह सब आपको नहीं पता होगा सायद किसी किसी को पता हो लेकिन normally आपको सायद ही ना पता हो आप वो मुझे comment box में बता सकते हैं कि आपको पता है या नहीं पता है या और भी related आपको कोई topic प पूछ सकते हैं क्योंकि मैंने से पहले भी gif folder पे password कैसे apply करें वो भी बताया था तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि कोई भी security से related हमें options नहीं दिखाई देता हम जैसे ही यहाँ पर protection पे जाते है security property पे जाते है security setting पे तो कोई भी option हमें यहाँ पर नहीं दिख रहा कि हम अपने password को हटा सके यहाँ पर protection के अंदर security properties की बात करें तो printing not allow, document assembly not allow, सब चीज आपको देखेंगे कि कोई भी चीज यहाँ पर allow हमने नहीं करे हुई तो कहीं भी हमें setting उसकी नहीं मिलेगी उसके लिए हमें क्या करना होगा Adobe series का full version हमें download करना है चाहे वो CS3 हो, 4 हो, 5 यर 6 आपको full version download करना है मैंने अपने PC में CS3 का option activate कर रखा है तो right click करते हुए open with में आप चले जाएंगे Adobe Acrobat जो की मेरा CS3 का full version है मैंने यहां पर password डाला, 111 और ok press करा, यहां पर आप देखेंगे कि वो ही चीज copy वगएरा तो allow नहीं हो रही लेकिन एक option आप और देखेंगे security जिसमें यहां पर password encrypt से हमें related चीज़े दिखाई देंगे अब हम यहां पर अगर अपना password डाल देते है, 111, password is incorrect, enter password यह हमारा दूसरा पार्ट पर जो हमने data को copy वगएरा के लिए कर रखा है, वो मैंने 122 डाला था यहां पर, ok press करेंगे तो पूरी setting खुल जाएगी, कि आपको अगर फाइल save as करनी है, वो बिना password के करनी है, ये आपको password required है, या आप एडिटिंग password लगाना चाहिए, जिसमें printing को आप allow करना चाहते है, या printing allow नहीं करना चाहते, चेंजिस अलाव करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते वो चीज़े आप यहां से ले सकते कि आपका data copy हो सके आपका प्रिंट हो सके आपका password डोकुमेंट पे ना अपलाई हो वो सारी settings आपको यहां से मिल जाएगी और अगर आप इसकी security हटाना चाहें तो एक option है remove security जिसको आ यहां पर double click करने पर अब आपसे password नहीं पूछा जाएगा copy option भी activate हो चुका है और आपका print option भी यहां से activate हो चुका है तो इस तरीके से आप password apply कर सकते हैं अपनी PDF पर protection लगा सकते हैं और अगर आपको password पता है कि इस PDF का और आप उसको हटाना चाहते हैं तो वो भी आप full version के अंदर से हटा सकते हैं CS3 का link description में आपको मिल जाएगा अगर आपके पास full version नहीं है तो आप description link से download कर सकते हैं वीडियो आपको कैसा लगा आप like and comments करके जरूर बताएं आगे के इसी तरीके से video मैं आपको देता रहूंगा जिसमें हम कुछ settings related बात करेंगे कुछ windows related बात करे है thank you for watching bye bye